हेलो दोस्तों, welcome to D Saraswati academy channel. आज हम क्लास ट्वेल्व के हिंदी चैप्टर वन आत्म परिचय और एक गीत के एक क्वेश्चन का आंसर करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope आपने वीडियो को लाइक कर दिया है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे दोस्तों चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। तो प्रश्न है, कविता एक और जगजीवन का भार लिए घूमने की बात करती है और दूसरी ओर मैं कभी न जग का ध्यान किया करता हूँ। विपरीत से लगते इन कथनों का क्या आशय है? मतलब कि कविता में ये जो दो लाइन यूज़ किया गया है कि एक ओर जग जीवन का भार लिए घूमने की बात करता है और दूसरी ओर मैं कभी न जग का ध्यान किया करता हूँ, तो ये दोनों का जो है दोनों विपरीत लगते हैं सुनने में, लेकिन इन कथनों का आशय क्या है ये हमें बताना है। तो इसका आंसर है, कवि ने जीवन का आशय जगत से लिया है, अर्थात वह जगत रूपी जीवन का भार लिए घूमता है। कहने का भाव है कि कवि ने अपने जीवन को जगत का भार माना है। इस भार को वह स्वयं वहन करता है। वह अपने जीवन के प्रति लापरवाह नहीं है, लेकिन वह संसार का ध्यान नहीं करता। उसे इस बात से कोई मतलब नहीं है कि संसार या उसमें रहने वाले लोग क्या करते हैं। इसलिए उसने अपनी कविता में कहा है कि मैं कभी न जग का ध्यान किया करता हूँ, अर्थात मुझे इस संसार से कोई या किसी प्रकार का मतलब नहीं है। तो यही था इस प्रश्न का उत्तर। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।